मैं एक कीवर्ड डालता हूँ, instagram call history delete kaise kare. देखो आपके सामने कितने रिजल्ट आते हैं। आप मतलब देख के एक बार सोचो कि भाई कितना क्या हो रहा है। call history delete kaise kare, call history delete, जबकि ये सब वीडियो फेक है। मतलब मैंने ज़्यादातर में चेक किया है, आपको call history का ऑप्शन ही नहीं आएगा। आपको एक अलग ही अकाउंट बताया जाएगा कि भाई आप इस अकाउंट को आप डीएक्टिवेट कर दो या और कारण से आप call history को हटा सकते हो। लेकिन मैं आज आपके सामने एक ऐसा सिंपल तरीका लेके आया हूँ कि आप आराम से call history को delete कर सकते हो और ज़्यादा कोई परेशानी भी नहीं है, इधर उधर भी जाना भी नहीं है, कोई सेटिंग भी नहीं करनी है। बस आपको एक क्लिक में क्लिक में call history कैसे हटाए बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट है करते हैं।
लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आगे ऐसी वीडियो और भी मिलती रहेगी।
अब आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन के Instagram को ओपन करना है। Instagram को ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर मेन पेज में आपको मैसेज पर जाना है। जैसे ही आप मैसेज पर जाओगे आपके सामने आप चैट, call history और रिक्वेस्ट तीन ऑप्शन नज़र आएंगे। यहाँ पर आपको क्या है कि आपके दोस्तों के बहुत से call history है ना, वो आपको बताई जाएंगे कि भाई आप यहाँ पर क्लिक करो, आप यहाँ पर क्लिक करो, आपको यहाँ पर किसी प्रकार की call history delete ऑप्शन नहीं आएगा। जबकि भाई ये call history नहीं है, ये आपको बेवकूफ़ बना रहे, ये call history नहीं है। इसमें क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ आपको Call करने के ऑप्शन दिए गए। आपको call की हिस्ट्री यहाँ पर लिखा है, रिसेंट लिखा हुआ है, सी आर पर क्लिक करो। जैसे आप Call पर क्लिक करोगे और रिसेंट जितने भी आपने Call किया वो सारे ऑप्शन यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। आपको क्या करना है, सबसे पहले जिस Call को हटाना है, जिस Call Call किया है उसको हटाना है, तो आपको इस पर क्लिक करोगे। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन, तीन ऑप्शन नजर आएंगे, mute message, mute call notification और Delete. जैसे ही आप Delete पर क्लिक करोगे ना तो call history अपने आप मिट जाएगी। इसी प्रकार आपको जितने भी कॉन्टैक्ट है उसके सब कॉन्टैक्ट में call history delete करके आप ऑप्शन है हटा सकते हो।
और हम उम्मीद करते हैं कि हमारा यह वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल और हेल्पफुल रहेगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अंत में इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।